आज की इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको batane wala hun कि Angel one App se ipo me kaise apply karte hain। अगर आप pahli bar Angel one se ipo mein apply करने जा रहे हैं तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से end तक देख लो, क्योंकि मैं सारी चीज़ें आपको बिल्कुल डिटेल में batane wala hun और आप भी बहुत ही आसान तरीके से Angel one App से ipo में apply कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको ipo पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ipo पर क्लिक करोगे तो जितने भी ipo अपकमिंग होंगे या फिर ओपन होंगे तो वो सभी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 10 अभी ओपन IPOs हैं जिनमें मैं अप्लाई कर सकता हूँ, लेकिन उनमें से सिर्फ एक ही ऐसा ipo है जो कि मेन बोर्ड है। मतलब मेन बोर्ड ipo अलग होते हैं और SME ipo अलग होते हैं। जो मेन बोर्ड ipo होते हैं वो बड़ी कंपनियों के होते हैं और ये आपसे बहुत कम पैसा लेते हैं, मतलब ये 14,000 में इसमें आप ipo apply कर सकते हैं। लेकिन जो SME ipo होते हैं वो छोटी कंपनियों के होते हैं और इसीलिए इसमें आपको अपना ज़्यादा पैसा डालना होता है। जैसे अगर मैं इसमें अप्लाई करना चाहूँ Napoleon pizza and foods limited में, तो इसमें मुझे मिनिमम 1,20,000 रुपये तो डालने ही होंगे। तो यहाँ पर आपको वो सभी ipo देखने को मिल जाते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि एक मेन बोर्ड ipo है और बाकी के जो भी ओपन ipo हैं वो SME ipo हैं। इसके अलावा जो ipo अभी आने वाले हैं वो आपको अपकमिंग ipo के सेक्शन में दिख जाते हैं। जो भी ipo अभी 2-3-4 दिनों में या फिर आगे आने वाले हैं वो सभी आपको अपकमिंग में दिख जाएंगे। और इसके अलावा सी रिसेंटली क्लोज्ड ipo में आप उन ipo को देख सकते हैं जो कि अभी-अभी क्लोज हुए हैं, मतलब अभी-अभी मार्केट में लिस्ट हुए हैं। आप इस पर क्लिक करेंगे तो वो सभी आपको यहाँ पर ipo देखने को मिल जाते हैं। जैसे ये ipo लिस्ट हुआ था जिसने 15.19% का रिटर्न दिया था। इसी प्रकार आप यहाँ पर और भी ipo को देख सकते हैं जो कि लिस्ट हो चुके हैं। आपको नीचे सभी देखने को मिल जाएंगे। जैसे ये एक SME ipo है, ये जो जब लिस्ट हुआ था तो इसका यहाँ पर इशू प्राइस एक सौ उन्नीस रुपये का था, लेकिन ये लिस्ट एक सौ नवासी रुपये में हुआ था। तो जिसमें यहाँ पर जितना रिटर्न मिला है लोगों को वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे इसमें 99.47% का रिटर्न मिला था। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दिखाई जाती हैं शुरुआत में, मतलब यहाँ पर। और इसके बाद जब आप योर एप्लीकेशन में आएंगे तो जिन भी ipo में आपने अप्लाई किया होगा वो सभी आपको यहाँ पर दिख जाएंगे। अब जैसे मैं इस ipo में apply करना चाहता हूँ तो अप्लाई करने के लिए आपको उस पर क्लिक करना है। साथ ही इसकी सारी डिटेल्स आपको यहीं पर दिख जाती है। जैसे ये आज ही बंद होने वाला है ipo, इसको 52.33 यहाँ पर सब्सक्राइब किया गया है। कब क्लोज होगा, कितना प्राइस है इन्वेस्ट करने का, ये सारी चीज़ें आप यहीं पर देख पाएंगे। अगर आप ओपन करेंगे तो आपको और भी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। जैसे ये स्मॉल कैप कंपनी है, इसके अलावा ये capital goods and non electric equipment में काम करती है।
इसके अलावा अगर आप रिटेल में इसमें अप्लाई करोगे तो आपको इसका बेड प्राइस एक सौ उनसठ रुपये से एक सौ अड़सठ रुपये के बीच में मिलेगा। कोई भी आपको इसमें डिस्काउंट नहीं मिलेगा। एक लॉट में अट्ठासी शेयर हैं और इसका जो इशू साइज है वो एक सौ अट्ठावन करोड़ रुपए का है। और इसमें आप मैक्सिमम तेरह लॉट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, मतलब आप इसमें मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा एक लाख बानवे हज़ार एक सौ बानवे रुपये इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको डेट वगैरह देखने को मिल जाएगी कि ये छब्बीस को स्टार्ट हुआ था, तीस को आज ये बंद हो जाएगा। एक तारीख को अलॉटमेंट मिल जाएगा जिसको मिलना होगा और चार तारीख को ये मार्केट में लिस्ट हो जाएगा। कंपनी की और भी डिटेल्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, जैसे कितना इसमें प्रमोटर का होल्डिंग है, प्रमोटर ग्रुप का कितना है, पब्लिक का कितना है। इसके अलावा स्ट्रेंथ एंड रिस्क पर क्लिक करके आप इसके प्लस एंड माइनस पॉइंट वगैरह देख सकते हैं। और अब अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पर अप्लाई नाउ पर क्लिक कर देना है। जब भी कोई आम आदमी अप्लाई करता है किसी ipo में तो उसे रिटेल से अप्लाई करना होता है, लेकिन अगर आप कंपनी में काम करते हैं, आप इसके एम्प्लॉय हैं, तब आप एम्प्लॉय को सेलेक्ट करेंगे और इसमें आपको डिस्काउंट भी मिल जाता है। जैसे मैं रिटेल हूँ, आम आदमी हूँ, तो यहाँ पर मैंने अप्लाई पर क्लिक किया। उसके बाद जितने लॉट आप लेना चाहते हैं उसको आप यहाँ पर डालेंगे। आप मैक्सिमम तेरह लॉट ले सकते हैं। एक लॉट में इसके अट्ठासी शेयर हैं जो कि मैंने आपको भी बताए थे। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना बिड प्राइस डालना है, मतलब किस प्राइस पर आप लेना चाहते हैं। आप इसे एक सौ अट्ठावन से एक सौ अड़सठ रुपये के बीच में ले सकते हैं। तो आपको यहाँ पर लास्ट प्राइस ही डालना है क्योंकि तभी इसमें ipo मिलने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। उसके बाद आप नीचे आएंगे और यहाँ पर आपको अपना यूपीआई आईडी डाल देना है, मतलब जो आपने इसमें अपनी बैंक ऐड की हुई है अपने अकाउंट में, उसी बैंक की यूपीआई आईडी आप इसमें डालेंगे और अप्लाई फॉर ipo पर क्लिक करेंगे। और जैसे ही आप अप्लाई फॉर ipo पर क्लिक करोगे तो इतने रुपए की एक रिक्वेस्ट आपके ऐप में चली जाएगी। जैसे मैंने फ़ोन पे की यूपीआई आईडी डाली है और इसी बैंक की डाली है, तो मेरे फ़ोन पे में इतने रुपए को यहाँ पर ऑटो पे पर सेट करने की एक रिक्वेस्ट चली जाएगी। तो मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ और जैसे ही मैंने यहाँ पर क्लिक किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ipo अप्लाइड। उसके बाद आप व्यू एप्लीकेशन स्टेटस पर क्लिक करेंगे और कुछ समय के बाद, मतलब यहाँ पर कुछ मिनट के ही बाद आपके यूपीआई ऐप में एक नोटिफिकेशन जाएगा इसकी तरफ से, जिसमें आपको उतनी पेमेंट को अपने अकाउंट में ब्लॉक करना होगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अमाउंट ब्लॉक करने की रिक्वेस्ट आ गई है और इसीलिए अब आपको यहाँ पर सेट ऑटो पे पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आप यहाँ सेट ऑटो पे पर अगेन क्लिक करेंगे और अपना यूपीआई पिन डाल देंगे। और जैसे ही आप अपना यूपीआई पिन डालने के बाद सही के बटन पर क्लिक करोगे तो ये जो पैसे हैं ये ऑटो पे पर सेट हो जाएंगे। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपना ये ipo apply कर सकते हैं। जब ये पैसे ऑटो पे पर सेट हो जाते हैं तो आपकी बैंक में ये शो नहीं करते हैं और ऑटोमेटिक जब आपको इसमें अलॉटमेंट मिल जाएगा तो आपकी बैंक से कट जाएंगे। लेकिन अगर आपको अलॉटमेंट नहीं मिलता है, मतलब शेयर्स नहीं मिलते हैं, तो ये फिर से आपके अकाउंट में दिखने लगेंगे। मतलब जो अमाउंट अभी ब्लॉक हुआ है ये फिर से अनब्लॉक हो जाएगा, लेकिन मिल जाते हैं तो ये पैसे कट के वहाँ पर जमा हो जाएंगे। जब आप ipo में apply कर देते हैं तो योर एप्लीकेशन में आप आएंगे तो यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार से सारी डिटेल्स इसकी देखने को मिल जाएगी। मैंने 30 तारीख को ipo में apply किया है, उसके बाद अभी इसमें पेमेंट रिक्वेस्ट आएगी जिसको मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर दिया है, लेकिन उसका स्टेटस अभी यहाँ पर नहीं दिखा रहा है, लेकिन कुछ मिनट के बाद यहाँ पर देखने लगेगा। 1 तारीख को अलॉटमेंट होगा, अगर आपको नहीं मिलता है तो 3 तारीख को आपके पैसे आपके अकाउंट में आ जाएंगे, लेकिन अगर मिल जाते हैं तो जो शेयर्स होंगे वो आपको क्रेडिट हो जाएंगे आपके अकाउंट में, और 4 तारीख को ये ipo मार्केट में लिस्ट हो जाएगा, जिसके बाद आप इसे सेल कर सकते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों आप Angel one से ipo में apply कर सकते हैं, जिसका पूरा कंप्लीट प्रोसेस मैंने आपको बता दिया है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। साथ ही अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन हो तो आप उसे हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।